हमारे देश में हर धर्म को मानने की आज़ादी है, लेकिन कई ऐसे धर्म हैं जो अपनी मनमानी भी करते हैं। जी हाँ, और अब एक नई बहस हमारे देश में छिड़ चुकी है कि रेलवेज और सेना के बाद में पूरे भारत देश में अगर सबसे ज्यादा संपत्ति अगर किसी के पास है तो वो है हमारे देश के अलग-अलग रूप से संचालित वक्फ बोर्ड। जी हाँ, हैरानी हुई होगी आपको भी कि तीसरे नंबर पे वक्फ बोर्ड आता है, जिसके पास में, मैं दोबारा बता रहा हूं आपको, रेलवे और सेना के बाद में सबसे ज्यादा संपत्ति है और इसकी सीमा आठ लाख से भी ज्यादा बताई जा रही है पूरे देश भर में। अब इसी के ऊपर एक नया विवाद छिड़ा हुआ है, जब से केंद्र से ये आदेश हुए हैं कि अब वक्फ जो कानून चला आ रहा था कई सालों से, अब उसका रिव्यू होगा, उसमें कई प्रकार के चेंजेस किए जाएंगे। और इस बात ने, इस एक छोटी सी बात ने, क्योंकि ये बहुत छोटी सी बात है कि बरसों पुराना कोई कानून चला आ रहा है और वो अनाधिकृत रूप से, और ये हम नहीं कह रहे हैं, देश के कई लोग ये कह रहे हैं कि अनाधिकृत रूप से जो जमीनों पे चल अचल संपत्तियों पे जो कब्जा करा था, अब वो शायद कब्जे छूटेंगे और आगे वो ऐसा ना कर सके उसका भी माकूल व्यवस्था होगी। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता अमितोष पारिक हमारे साथ मौजूद हैं। अमितोष जी, कितनी बड़ी बात है कि हमारे देश के अंदर, और ये बात मैं इसलिए दोहरा रहा हूं क्योंकि ये वाकई में एक बहुत बड़ी बात है, रेलवेज और आर्मी के बाद में तीसरी ऐसी संस्था जिसके पास पूरे भारत देश में सबसे ज्यादा संपत्तियां, और वो है वक्फ बोर्ड। अब इसी वक्फ बोर्ड पे लगाम लगाने के लिए प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में केंद्र सरकार एक कानून लाने वाली है, या जो पुराना कानून बना है उसमें रिव्यू करने वाली है, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, बिल्कुल निसंदेह, जैसा कि आपने बताया अपने इंट्रोडक्शन में, वक्फ एक ऐसा कानून है जिसमें पहली बार कब्जाई हुई प्रॉपर्टी, मतलब अधिकृत नहीं, कब्जाई हुई प्रॉपर्टी को लीगलाइज करने का चैनल कानून के द्वारा दिया गया। और ये कानून लाया गया जवाहरलाल नेहरू के टेन्योर में। उसमें लगातार अमेंडमेंट भी होते गए और अमेंडमेंट 2013 में इतना बड़ा कर दिया गया कि जहां पर वक्फ को खुली छूट दे दी गई कि आप किसी की भी प्रॉपर्टी को कब्जा सकते हैं। और इसी का आधार बना कि आठ लाख से ज्यादा एकड़ जमीन आज वक्फ की हो गई। मतलब इस देश के अंदर में सरकार के बाद सबसे ज्यादा अगर किसी की प्रॉपर्टी है कब्जाई हुई तो वक्फ की है। कुछ ही हाल पहले तमिलनाडु के अंदर पूरे गांव को भी वक्फ ने अपना कह दिया था, हाईकोर्ट को अपना बता दिया था, और तो और 123 प्रॉपर्टी को भी जो दिल्ली ने गवर्नमेंट ने, कांग्रेस गवर्नमेंट ने वक्फ को दे दी थी, उसको भी सरकार ने, केंद्र सरकार ने वापस किया। उसका जब रेवेन्यू उठा के देखा तो बीस हजार करोड़ की प्रॉपर्टी रेवेन्यू में आई है। तो आप ये देखिए कि इस कानून को संशोधन होना तय है।
ऐसा कानून इस देश के अंदर में जो विभाजित के बाद किसी को अधिकृत नहीं बल्कि कब्जाई हुई जमीन पे अपना अधिकार बनाता है, स्वामित्व का अधिकार देता है, चाहे वो जमीन आपकी हो चाहे मेरी हो। और खास बात यह है कि इस कानून में किसी नोटिस का भी प्रावधान नहीं है। मतलब आज का आपके घर को वक्फ अपनी मान लेगा तो उसको आप नोटिस भी नहीं देंगे और आप उसको चैलेंज क्या करेंगे? उसको वक्फ ट्रिब्यूनल में चैलेंज करना पड़ेगा जहां पर एक भी हिंदू नहीं है, सारे मुस्लिम है। तो ऐसे कानून को मुझे लगता है इस देश के अंदर में बिल्कुल संशोधित करके, बल्कि इसको स्क्रैप करके और इसको हटा ही देना चाहिए।
लेकिन इस इस एक बात ने हमारे देश में एक नई बहस छोड़ दी है, जो वक्फ बोर्ड के जो भी रहनुमा है या फिर जो मुस्लिम समुदाय के जो बड़े नेता हैं, असदुद्दीन ओवैसी की हम बात कर ले, और कई मौलवी हैं, कई ऐसे काजी हैं जिन्होंने कहा है कि ये जो वक्फ की जो संपत्ति है या फिर जो उस धर्म विशेष की जो संपत्ति है उसे हथियाने की केंद्र सरकार की और विशेष तौर पे भाजपा की एक चाल है।
मुझे बताइए कि ये वो लोग हैं जो धर्म के ठेकेदार बनते हैं। एक तरफ ये कानून की बात करते हैं और सदन में जय फिलिस्तीन की बात करते हैं, नारे लगाते हैं शपथ के दौरान। ये वो लोग हैं जो संविधान को हाथ में लेके चलते हैं, लेकिन जब वक्फ की ऐसे कानून की ड्रैकोनियन लॉ की बात होती है तो ये कहते हैं ये इस्लामिक लॉ के विरुद्ध है और खुली चेतावनी सरकार को देते हैं। इस लोकतांत्रिक देश में जहां पे कहा गया है कि किसी भी तरह से असंवैधानिक कानून को हटा रहे हैं, तो आप ये कह रहे हैं कि इस्लामिक लॉ के अगेंस्ट है। ये वो लोग हैं जो कह रहे हैं कि विभाजन जैसी स्थिति ला देंगे। ये वो लोग हैं जो कह रहे हैं कि हिंदुस्तान का मुसलमान सड़कों पर आ जाएगा। ये वो लोग हैं जिन्होंने नागरिक कानून को भी, नागरिकता कानून को संशोधन करते हुए समय भी, लाते समय भी ये कह दिया था कि नहीं, और दंगे हो गए थे। आज मुझे बताइए, क्या देश इस्लामिक लॉ से चलेगा क्या? ये देश शरिया कानून से चलेगा क्या? ये देश चलेगा भारत के संविधान से, जिसकी किताबों को आप पटल पे उठाते हैं, उन किताबों को खोल के अगर पढ़ लेते हैं तो मुझे लगता है इस तरीके के तर्क और वितर्क की कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ती।
अमितोष जी, आप भी लॉ के जानकार हैं, आपसे एक थोड़ा सा हम जानना चाहेंगे ताकि आम आदमी को भी ये समझ में आए कि किस प्रकार का कानून केंद्र सरकार लाने वाली है और उससे क्या कुछ होने वाला है।
देखिए, सबसे पहले इस कानून के अंदर में संशोधन लाए जाएंगे। संशोधन में कुछ सेक्शंस है जिसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल प्रूव करते हैं। जैसे मैंने बताया, वक्फ प्रॉपर्टी तब तक नहीं हो सकती जब तक कोई उसको दान ना कर दे। आप इसको इस्लामिक लॉ के लिए यूज कर रहे हैं, चैरिटेबल पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं, अपने मजहब के लिए, तो हिंदुओं की प्रॉपर्टी पे भी आप अधिकार जमा रहे हैं। दैट मीन्स कि कोई भी किसी की भी प्रॉपर्टी को आप उठा लेंगे और कब्जा कर लेंगे तो वक्फ की हो जाएगी। इस कानून को वो हटाया जाएगा। इसमें प्रॉपर स्ट्रिक्ट मॉनिटराइजेशन करा गया है और मुझे लगता है ऐसा लाया जाएगा सरकार द्वारा कि इसमें वेरिफिकेशन करा जाएगा कि जो भी वक्फ होगा, जो भी औकाफ लिस्ट बनेगी वक्फ के अंदर में, उसको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के अंतर्गत में एक वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, उसके बाद इसको करा जाए। मुझे लगता है, और सरकार से ये मेरी निवेदन भी है और मुझे आशा भी है कि सरकार इसके अंदर में जो राइट्स है डिस्प्यूट के, वो हाईकोर्ट को भी अधिकार देगी, वक्फ ट्रिब्यूनल के अंदर में बदलाव लाएगी और ऐसे कानून में जो अधिकृत और कब्जाई हुई प्रॉपर्टी को स्वामित्व का अधिकार देते हैं, ऐसे कानून को अपने संशोधन के जरिए एक संवैधानिक रूप भी देगी।
ये तो जो अब जो होगा ये उसकी बात है, लेकिन पहले से जो वक्फ बोर्ड के पास में जो भी संपत्तियां हैं, क्या उसका भी रिव्यू होगा? क्या उसको भी उसके ओरिजिनल मालिक को दिया जाएगा?
निसंदेह, मैंने जैसा कि पूर्व में कहा कि 123 प्रॉपर्टी जो दिल्ली वक्फ बोर्ड को दे दी गई थी कांग्रेस सरकार द्वारा, उन प्रॉपर्टीज को सरकार ने वापस से ले लिया गया है। ये वो प्रॉपर्टीज नहीं, उमंग जी आपको पता होगा, यहाँ राजस्थान में जयपुर में विधानसभा के जो विधायक के निवास थे, आज भी वहां पे स्टे लगा हुआ है। वक्फ ने बोल दिया ये हमारी प्रॉपर्टी है, कल को होटल में बोलते ये हमारी प्रॉपर्टी है। और तो और असदुद्दीन ओवैसी के भाई अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा था कि जिस हैदराबाद एयरपोर्ट के आप इंटरनेशनल की बात कर रहे हैं वो भी वक्फ की प्रॉपर्टी पे बना हुआ है। इस देश में जहां पे कानून ही असंवैधानिक रूप से किसी को भी मजहब को देखते हुए दे रहा है, मुझे लगता है जो सरकार की प्रॉपर्टी उन्हें सरकार को लेनी चाहिए, जिस निजी प्रॉपर्टी उसको निजी को देनी चाहिए और ऐसे कानून को जल्द से जल्द रद्द कर देना चाहिए।
बिल्कुल, ये थे हमारे साथ अमितोष पारिक, विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता। इनका साफ तौर पर कहना है कि ये वक्फ बोर्ड को लेकर जो एक नया कानून केंद्र सरकार लाने वाली है वो तमाम ऐसी चीजों का रिव्यू करेगी जो भी संपत्तियां पहले से भी जो वक्फ बोर्ड के पास है अनाधिकृत रूप से जो कब्जाई हुई है और आने वाले समय में इस प्रकार का अनलॉफुल एक्ट ना हो उसका भी केंद्र सरकार पूरा ध्यान रखेगी। और जाहिर सी बात है कि किसी भी संपत्ति को अपना बना लेना और उसको आप चैलेंज भी नहीं कर सकते, इस प्रकार के कानून आजादी के इतने सालों बाद भी अगर चल रहे हैं तो जाहिर सी बात है उन्हें परिवर्तित होने की सख्त जरूरत है। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।